नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel में।
दोस्तों, ayurved में कई ऐसे घरेलू नुस्खे बताए गए हैं जो हमें गंभीर से गंभीर बीमारियों से बचा सकते हैं। साथ ही शरीर को लंबे समय तक स्वस्थ रखने में, हेल्दी रखने में भी हेल्पफुल होते हैं। आज हम आपको ऐसी ही पांच जादुई पत्तियों के बारे में बताएंगे जो कई तरह की बीमारियों से लड़ने में काफ़ी ज़्यादा कारगर मानी जाती हैं। दोस्तों, सबसे पहले आती है नीम। दोस्तों, नीम को ayurved में सेहत की खान कहा जाता है। इसमें मौजूद एंटीबैक्टीरियल तत्व संक्रामक रोगों से बचाने में हेल्पफुल होते हैं। अगर इसकी 10 से 12 पत्तियों को पीसकर सुबह खाली पेट खाया जाए तो त्वचा के तमाम प्रकार के रोगों में ये काफ़ी ज़्यादा लाभकारी होती है। अगर किसी के बाल झड़ रहे हों या फिर शरीर से पसीना आ रहा हो तो नीम के पानी से नहाना चाहिए, इससे ये सारी प्रॉब्लम्स दूर हो जाती है। इसके अलावा दूसरी चीज़ है दोस्तों, तुलसी के पत्ते। जी हाँ, तुलसी के पत्तों में एंटी इन्फ्लेमेटरी तत्व होते हैं। अगर तुलसी के 8-10 पत्तों को चीनी में मिलाकर लिया जाए तो इससे लू नहीं लगती। जी हाँ, गर्मी के टाइम आप इससे बच सकते हैं। अगर आपके पेट में हमेशा गर्मी बनी रहती है तो रोजाना खाली पेट तुलसी के 2 से 3 पत्ते आप जरूर चबाएं, इससे आपको बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी। दोस्तों, बबूल की पत्तियों में एंटी बैक्टीरियल गुण होते हैं। इन्हें उबाल कर इससे कुल्ला करने पर दांत और मसूड़ों में मजबूती आती है। अगर किसी के फोड़े फुंसी हो जाए तो बबूल की पत्तियों का रस निकालकर उसे सरसों के तेल में मिलाकर लगा लें, इससे सारी प्रकार की परेशानियां दूर हो जाती है। दोस्तों, अगर आपके पैरों में जलन है तो बेर की 40 ग्राम पत्ती, सफ़ेद इलायची और 20 ग्राम मिश्री के दाने को लेकर पीस लें। इस पेस्ट को अपने तलवों पर लगाएं। ऐसा करने से जलन की जो प्रॉब्लम होती है वो दूर होती है। अगर आपको लगातार दस्त आ रहे होते हैं तो 10 से 15 बेर लें और उसे खूब चबा चबा कर खाएं। इससे सारी प्रकार की प्रॉब्लमें यानी कि पेट से संबंधित, डाइजेशन से संबंधित जो प्रॉब्लम होती है वो दूर हो जाएगी। तो दोस्तों, ये थी वो कुल जादुई पत्तियां जो कि अलग-अलग प्रकार से शरीर को फ़ायदा पहुंचाती है। तो दोस्तों, यही थी हमारी आज की एक और अहम जानकारी आप सभी लोगों के लिए, जो होती है यहीं समाप्त। उम्मीद करता हूँ वीडियो और जानकारी आपको पसंद आई होगी।
तो दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें ताकि हर व्यक्ति तक ये वीडियो पहुंच पाए।